दिग्गी राजा से टिकट मांगने दिग्गज नेता मुकेश मल्होत्रा काफिले के साथ प्रदेश की राजधानी भोपाल हुए रवाना। खबर कराहल से है, जहां आज कराहल निवासी सहारिया विकास परिषद प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मंत्री मुकेश मल्होत्रा ने विजयपुर विधानसभा से विधायक टिकट की मांग कांग्रेस पार्टी से की है और ये मांग उन्होंने अपनी लोकप्रियता और जातिगत बाहुल्य एवं सभी समाज के स्नेह बतौर की है और टिकट के उपरांत जनता के आशीर्वाद से जीत का पूरा विश्वास जताया है। उन्होंने बताया कि भोपाल में उन्हें कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने बुलाया है और मुझे पूरा विश्वास है कि इस बार कांग्रेस पार्टी मुझे अपना उम्मीदवार बनाएगी। इसी आस के साथ आज रविवार को मुकेश मल्होत्रा गाड़ियों के काफिले और हजारों समर्थकों के साथ भोपाल रवाना हुए, मगर आज तक क्षेत्र का विकास नहीं करवा पाए। आज भी कराहल विकास की राह ताक रहा है। यहाँ पर किसी भी विधायक ने दिलचस्पी से काम नहीं किया है, सिर्फ अपना खुद का विकास किया है। पार्टी यदि मुझे टिकट देती है तो मैं इस क्षेत्र के चौतरफा विकास के लिए वचनबद्ध रहूंगा।
जी सर, क्या नज़ारा है सर, जो काफिला जा रहा है, कहाँ जा रहा है ये काफिला?
काफिला भोपाल जा रहा है क्षेत्र के मुद्दों के लिए माननीय राजा दिग्विजय सिंह जी के पास कल हम लोगों की भेंट होगी और सैकड़ों वाहनों से हमारे कार्यकर्ता सभी वर्ग के लोग जा रहे हैं।
क्या आ, मुलाकात को क्या समझा जाए, किस लिए आप ये मुलाकात कर रहे हैं?
मुलाकात हमारे आदिवासियों का लगभग पचासी हज़ार वोट है और अदर समाज का भी है लगभग एक लाख वोट। तो हमारी वो दावेदारी बनती है और समाज का हक भी बनता है कि आदिवासी को कांग्रेस टिकट देना चाहिए और हम लोग पूरी दमदारी के साथ टिकट मांग रहे हैं और हमें उम्मीद है माननीय कमलनाथ जी, माननीय दिग्विजय सिंह जी, माननीय राहुल गांधी जी जरूर विचार करेंगे और टिकट देंगे हमको।
टिकट आप किन मांगों को लेके जा रहे हैं? क्या ऐसे मुद्दे हैं कराल के जो तुम्हें लगता है आज तक पूरे नहीं हो पाए हैं?
मुद्दे ये है कि एक तो नगर पंचायत नहीं हुई है कराल, वो नगर पंचायत करनी है और विशेष पिछड़ा हुआ क्षेत्र है। यहाँ पे आदिवासियों का जल जंगल ज़मीन है, ज़मीन भी नहीं मिल रही लोगों के लिए, फॉरेस्ट कब्जा कर रही है और बाहरी दबंग लोगों ने भी कब्जा कर रखे हैं लोगों की ज़मीनों पर और विकास का कोई कार्य नहीं हो रहा। अगर हमको टिकट मिलता है तो दमदारी से हम लोग सीट निकालेंगे और क्षेत्र का विकास भी करेंगे हम लोग।
क्या लगता है आप अपने समाज से ही लोगों को ले जा रहे हो या सभी समाज के प्रतिनिधि इसमें जा रहे हैं?
सभी वर्ग के हैं इसमें, S C, S T, O B C के और हमारे जो शुभचिंतक हैं जनरल कास्ट के भी हैं हमारे, उसमें सभी वर्ग के लोग हैं।
जी आप इसमें जा रहे हैं, क्या नाम है आपका?
राजन कुशवाहा।
क्या लगता है आप इनके पक्ष में जा रहे हैं टिकट मांग को लेके, क्या आप में इनकी ऐसी क्वालिटी आप में नज़र आ रही है?
अच्छे नेता हैं यहाँ पे कराल में। तो
आपको लगता है अगर इन्हें टिकट मिला और ये माननीय विधायक बने तो विकास कार्य करा देंगे?
बिल्कुल विकास करेंगे।
क्या नाम है आपका?
कमलेश कुशवाहा।
कमलेश जी, आप जो जा रहे हो भोपाल काफिले के साथ में, क्या उम्मीद है?
जी हमारी मल्होत्रा जी को टिकट दिलाने की उम्मीद है।
आ, अभी भी वर्तमान में भी विधायक सीताराम आदिवासी जी हैं, क्या उनके कोई कार्य आपको प्रभावित नहीं कर सके?
नहीं नहीं, उन्होंने कोई काम नहीं किया। ये बताइए भाई साहब कि अभी तक ये कराल तहसील है, इसमें अगर एक बाथरूम बनवाई हो विधायक ने तो आप चेक कर सकते हो। और जो भी बीजेपी का नेता हुआ कोई अच्छा सा मुझसे आके मिले और मैं बताऊंगा। और ये इतने गरीब भाई टाले हैं ना, इनकी लेटरिन बाथरूम चेक कराऊंगा, कोई बीजेपी का नेता उसमें लेटरिन करके बता दे। उन पर ना छत ना सीट, क्या कार किया है ना चौदह साल में। अभी भी किसी की बहन बेटी अगर बालाजी बस से उतरती है तो उसको पेशाब करने के लिए कराल में जगह नहीं है।
क्या लगता है जो आप जा रहे हो आज, क्या टिकट मिल सकता है?
टिकट की पूरी सौ परसेंट उम्मीद है।
अगर टिकट मिलता है तो जीत का क्या आंकड़ा रहेगा?
जीत का फुल समर्थन रहेगा हमारा कुशवाहा समाज का भी।
राज आदिवासी।
जी, आप जो भोपाल जा रहे हैं, आपको क्या लगता है इन्हें अगर टिकट मिलता है कांग्रेस से तो क्या सीट निकल जाएगी?
सीट निकल जाएगी क्योंकि हमारे पचासी हज़ार वोट है लगभग और अन्य हमारे पिछड़े वर्ग और अन्य दूसरे भाई भी साथ दे रहे हैं इसमें।
और कहना चाहते हैं?
हम ये कहना चाहते हैं हम मुकेश मल्होत्रा का जो हमारे कांग्रेस टिकट देना चाहते हैं।
टिकट इनको मिल जाता है तो क्या तैयारियां रहेंगी?
हमारी पूरी जीतवे की तैयारी रहेगी।
सीट इस बार आप कांग्रेस की निकाल देंगे क्षेत्र से?
हाँ इस क्षेत्र से कांग्रेस की सीट निकाल देंगे।
मगन सिंह है सर।
आप जो भोपाल जा रहे हैं, बताया जा रहा है दिग्विजय सिंह जी से आपकी मुलाकात होने वाली है, क्या लगता है इस बार टिकट मिल सकता है इन्हें?
टिकट मिल सकता है और हमारा नेताजी है मुकेश मल्होत्रा, कराल तहसील का रहने वाले हैं। हम लोग shivpuri गांव के हैं और हम पूरा मदद करेंगे और आशीर्वाद देंगे और जिता के छोड़ेंगे हम लोग।
क्या लगता है आपको अगर मुकेश जी को टिकट मिलेगा, वो विधायक बनेंगे तो क्या क्षेत्र के मुद्दों को हल कर देंगे?
छत्तर को आनंद मिलाएंगे, आनंद। ये छत्तर हमारा आदिवासी छत्तर है, चमकी जाएगा।
बीजेपी की बहुत तगड़ी लहर है, लगता है ये सीट निकाल देंगे यहाँ से।
बीजेपी की लहर बहुत बड़ी नहीं है, आदिवासी क्षेत्र हमारा है, हम करेंगे वो होएगा।
और क्या कुछ कहना चाहते हैं युवा के तौर पर पूछते हैं आपसे, आप जा रहे हो यहाँ पे।
सभी युवाओं का बस एक ही निर्णय है, माननीय मुकेश मल्होत्रा को टिकट मिलना चाहिए और वो कराल क्षेत्र के अंतर्गत युवाओं को प्रेरित है और मतलब उनको टिकट मिलता है तो पूरे युवा जोर तोड़ से बिल्कुल जिताएंगे और मतलब
यानी अगर इनको टिकट मिलता है तो कांग्रेस की जीत पक्की समझी जाए।
कांग्रेस की सीट यहाँ से मुकेश मल्होत्रा को टिकट मिलता है तो सौ परसेंट जीत है, मतलब पक्की है।
जी, क्या नाम है आपका?
रामचरण।
आप जो जा रहे हैं भोपाल, दिग्विजय सिंह जी से मुलाकात होगी, क्या लगता है टिकट मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा?
वैसे तो पूरी दम है हमारी, टिकट के लिए जा रहे हैं, मुकेश भाई साहब के कार्यक्रम में जा रहे हैं। हमें टिकट चाहिए, वोट हमारा आदिवासी का सत्तर हजार है, लेकिन हमें टिकट नहीं मिला तो हमारी तो बेइज्जती हो जाएगी है। जब इतनी जनता छोटे छोटे उसके पास में वोट ही नहीं है, वो उनके लिए टिकट मिल रहा है। हमारे सत्तर हजार वोट है, उनको टिकट नहीं दिया जा रहा। जो क्या नाटक है हमारे पास में, हमारे साथ में ऐसा धोखा हो रही है, हैं?
हम टिकट लेंगे, लेकर आएँगे, मुकेश के लिए दिला के रहेंगे।
क्या लग
सब बोलना भाइयों, मुकेश भाई सब जिंदाबाद। मुकेश कैसा भी हो हमारा नेता, मुकेश जैसा हो। भाइयों, ये है मेरा कहना कि हमारा वोट ज्यादा है, हम मुकेश के साथ के लिए बिल्कुल तैयार है। मुकेश खेगा जे भी काम के लिए तैयार है हम, लेकिन हमें टिकट चाहिए मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह से। हमारा मुख्यमंत्री पुराना है वो, लेकिन हमारे लिए आदेश दिए और हमें टिकट दिए और हम फुल ताकत से उसको जिता के लाएँगे। मुकेश काजी हटेंगे नहीं, हम पूरी समाज बिल्कुल टिकट लेकर रहेंगे।
क्या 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 लग रहा है बीजेपी भी ज़ोर तोड़ से तैयारी कर रही है, हरा पाओगे?
अरे ये तो झूठ की सरकार है, लूटों को लुटेरे की सरकार चल रही है। देते कछुए और बोलते कछुए, ये कोई सरकार नहीं मानी जाती है। रास्ता खाली डरे हैं, खरंजा नहीं भय, कॉलोनी ऐसे आदमियों को दी है, उनके आदमी ठोस उनके लिए कॉलोनी दी है, गरीबों को कॉलोनी नहीं दी है।
क्या बात है सर।
क्योंकि हमें कांग्रेस से मुकेश मल्होत्रा जी को टिकट मिलना चाहिए और अगर टिकट मिलता है तो हम पूरे बहुमत के साथ जीत हासिल करेंगे।
आपको लगता है बिल्कुल आप बीजेपी को यहाँ से हरा देंगे मुकेश मल्होत्रा जी में इतनी क्षमता है?
बिल्कुल बिल्कुल हरा देंगे।
बिल्कुल हरा देंगे।
अगर टिकट मिलता है तो हम हरा देंगे।
जी क्या नाम है आपका?
पहलवान सिंह गुर्जर।
पहलवान जी आप जो भोपाल जा रहे हो काफिले के साथ में क्या मांग है प्रमुख?
मुकेश जी को टिकट के चक्कर में जा रहे हैं।
मुकेश जी को आप टिकट दिलाने जा रहे हो वर्तमान में सिटिंग एमएलए भी सीताराम आदिवासी हैं क्या उनके कामों से आप प्रभावित नहीं हुए?
उनने काम जो युवाओं के लिए करना चाहिए था वो किया नहीं है।
मतलब कोई भी ऐसा काम नहीं किया जिससे युवा प्रभावित हो सके।
नहीं उससे युवा कोई।
आप जो जा रहे हैं आज टिकट की मांग को लेके क्या मुद्दे हैं क्या लगता है टिकट मिलेगा?
हमें नेताजी मुकेश मल्होत्रा जी के लिए टिकट चाहिए क्योंकि समाज के लिए दिन रात खड़े रहते हैं और लड़ते हैं। हम युवा जहाँ भी बुलाते हैं वह तुरंत आते हैं और ऐसा नेता हमें चाहिए। अगर टिकट मिलता है तो हम विधायक एक सौ एक परसेंट बनाकर भोपाल भेजेंगे।
आप ही के समाज से भी विधायक बीजेपी की हैं क्या उनके कोई कार्य आपको पसंद नहीं आए?
अभी तक विधायक ने हमने देखा तक नहीं है, गाँव में जाता ही नहीं है, कोई गाँव में नहीं जाता है। विधायक ने ना कोई काम किया है और नहीं काम करता है।
इस बार भाजपा सरकार की जो इतनी तगड़ी राजनीति चल रही है जो मेहनत कर रहे हैं क्या लगता है कांग्रेस की सीट निकल पाएगी यहाँ से?
विजयपुर क्षेत्र से कांग्रेस की सीट मतलब 101 परसेंट निकाल के देंगे हम, अगर मुकेश जी को टिकट मिलता है।